दोस्तों, सात सौ सालों बाद चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस दिन शनिवार के दिन लगने जा रहा साल का अंतिम और सबसे भयंकर सूर्य ग्रहण। बारह में से छह राशि वालों की किस्मत इस प्रकार से बदलेगा कि न केवल उनके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि इनको करोड़पति बनने से अब कोई भी नहीं रोक सकता है। जय श्री राम, जय हनुमान जी महाराज। दोस्तों, मिठाई बांटने का समय आ चुका है, लड्डू बांटने की तैयारी कर लीजिए, क्योंकि इतिहास में पहली बार सात सौ सालों बाद चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को लगने वाला सूर्य ग्रहण पर एक ऐसा अद्भुत महासंयोग बनने जा रहा है, जिसके बाद बारह में से छह राशि वालों की किस्मत पूरी तरीके से बदलने जा रही है। उनके जीवन में न केवल इनको धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी, बल्कि उनके जीवन में इनको इनके भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा, जिसके बाद इन्हें कामयाब होने से अब कोई भी नहीं रोक पाए। बारह में से छह राशि वालों को सूर्यदेव का वह आशीर्वाद मिलने जा रहा है, जिसके बाद इनको इनके जीवन में अपार खुशियां ही खुशियां मिलने वाली है। चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को लगने वाला सूर्य ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएं भी घटित होगी। दूसरी तरफ बताया जा रहा है कि छह ग्रह इस दौरान वक्र अवस्था में रहेंगे। चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को लगने वाला सूर्य ग्रहण काफी लंबे समय तक चलेगा और एक भयंकर सूर्य ग्रहण होने वाला है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को लगने वाला सूर्य ग्रहण बारह के बारह राशियों पर अलग अलग प्रभाव डालेगा, लेकिन बारह में से कुछ ऐसे खुशनसीब राशियां होंगी जिनका जीवन पूरी तरीके से इसके बाद बदलने वाला है, जिनके जीवन में चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव होने वाला है। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, सूर्य ग्रहण एक ऐसी खगोलीय घटना होती है, जैसे ही सूर्य ग्रहण लगता है तुरंत ही इसका प्रभाव धरती पर देखने को मिलता है। माना जाता है कि जैसे ही सूर्य ग्रहण घटित होता है उसके तुरंत बाद धरती से जुड़ी हुई आपदाएं आ जाती है। और इस बार हिंदू पंचांग के अनुसार जैसे ही सूर्य ग्रहण लगेगा तुरंत ही धरती पर कई दिशाओं में तूफान, भूकंप जैसी आपदाएं भी आ सकती है। आपको आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं देगा, सूर्य ग्रहण कितने बजे से शुरू होगा, इसका समापन कितने बजे होगा, सूर्य ग्रहण के पहले सूतक काल कितने बजे से शुरू हो जाएगा, सूर्य ग्रहण के दौरान शास्त्रों के अनुसार वह कौन सी छोटी सी गलती है जो आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए। जाने अनजाने में अगर आप इस गलती को कर देते हैं तो आपको दुर्भाग्य का सामना करना पड़ सकता है और आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। फिर आपको हम आज के इस वीडियो में बताएंगे कि सूर्य ग्रहण के बाद बारह में से छह कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन पूरी तरीके से बदलने जा रहा है, जिनको सूर्य देव जी का वह आशीर्वाद मिलने जा रहा है जिसके बाद उनके जीवन में कभी भी इनको धन की कमी नहीं होगी। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि भगवान सूर्य देव की कृपा आपके आपके परिवार के ऊपर सदैव बनी रहे तो कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दे जय सूर्यदेव जी की। और दोस्तों, एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा ताकि आपके राशि के अनुसार कोई ऐसा उपाय मिलता है जिससे अगर आप सूर्य ग्रहण के दौरान करते हैं तो उससे आपको विशेष लाभ की प्राप्ति हो सके, वो मैं आपको रिप्लाई के माध्यम से बता दूंगी। दोस्तों सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को लगने वाला सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं देगा। और यह सूर्य ग्रहण इसलिए भी खास है क्योंकि अश्विन अमावस्या के साथ चलेगा। और कहने का तात्पर्य यह है दोस्तों कि सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य ग्रह का गोचर होगा और इसका अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष प्रभाव बारह के बारह राशियों पर पड़ेगा। दोस्तों सूर्य ग्रहण जो लगेगा नवरात्रि के एक दिन पहले यानी कि पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से शारदीय नवरात्रि की प्रारंभ हो जाएगी और चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को रात्रि में आठ बजकर चौंतीस मिनट से सूर्य ग्रहण का शुरुआत होगा और इसका समापन जो होगा रात्रि में ही दो बजकर पच्चीस मिनट पर, जो कि भारत में दिखाई नहीं देगा। दोस्तों बारह में से बारह राशियों के ऊपर इसका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव पड़ने वाला है, लेकिन बारह में से छह राशियां ऐसी हैं जिनका जीवन पूरी तरीके से बदल जाएगा और इनको भगवान सूर्यदेव का आशीर्वाद मिलेगा। दोस्तों सूर्य ग्रहण अश्विन अमावस्या का समय एक साथ चलता रहेगा, तो इस दौरान कुछ ऐसी गलतियां हैं जो आपको जाने अनजाने में नहीं करना चाहिए, वरना आपके जीवन में कई तरह की परेशानियां आ सकती है और आपके घर में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो कौन सी हैं ऐसी गलतियां जो आपको जाने अनजाने में नहीं करना चाहिए सूर्य ग्रहण के दौरान? आपको चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को रात्रि आठ बजकर चौंतीस मिनट से जैसे ही सूर्य ग्रहण प्रारंभ हो जाएगा, इस दौरान भूल कर भी आपको नहीं घर में खाना बनवाना है और नहीं खाना खाना है। दूसरा, सूर्य ग्रहण का समय जैसे ही प्रारंभ हो जाएगा, घर के हर एक व्यक्ति को इस बात का खास ख्याल रखना है कि इस दौरान आपको भूल कर भी नहाना नहीं है, नहीं तो इसका दोष पूरे परिवार पर पड़ता है। तीसरा, महिलाएं जो है उनको इस बात का ध्यान रखना होगा कि चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को सूर्य ग्रहण वाले दिन ना तो उन लोगों को कंघी को देखना है, न ही कंघी का इस्तेमाल करना है, नहीं तो इसका दुष्प्रभाव सीधे आपके घर के ऊपर पड़ता है। इसी प्रकार से घर की जो भी कन्याएं हैं, जो भी महिलाएं हैं, सूर्य ग्रहण वाले दिन ना तो किसी को कैंची, चाकू, छुरी इस सब चीज़ों का इस्तेमाल करना है और नहीं अगर आप शादीशुदा हैं तो आपको शारीरिक संबंध बनाना है चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को रात्रि आठ बजकर चौंतीस मिनट से लेकर के रात्रि में दो बजकर पच्चीस मिनट के बीच में, नहीं तो इसका दुष्प्रभाव आपके पूरे परिवार के ऊपर पड़ सकता है। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आपके जीवन में किसी प्रकार की कोई समस्या का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि बारह में से छह कौन से भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन सूर्य ग्रहण के बाद पूरी तरीके से बदलने जा रहा है, जिनके किस्मत का तारा चमकने वाला है, जो अब मालामाल होने वाले हैं, धनवान होने वाले हैं। चलिए एक एक करके अब बात करते हैं। दोस्तों उसके पहले आप सबसे निवेदन है, वीडियो को अब तक लाइक नहीं किए हैं तो पहले प्लीज वीडियो को लाइक कर लीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन जरूर ऑल कर ले ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आपको समय पर प्राप्त हो सके। दोस्तों सबसे पहले जो भाग्यशाली राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए बताया जा रहा है कि नौकरी की तैयारी कर करके थक चुके हैं तो अब आपको आपके मनचाही नौकरी प्राप्त होने वाली है। पहले से आप नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी में आपको प्रमोशन मिलेगा, अपार खुशियां आपको प्राप्त होने वाली है, आपके पास चारों दिशाओं से धन खींचा हुआ चला आएगा। दोस्तों अगर आप प्रॉपर्टी वाहन खरीदने का सोच रहे हैं तो प्रॉपर्टी वाहन खरीदने का योग भी बन रहा है। सूर्य ग्रहण के बाद आप जिस कार्य की भी शुरुआत करेंगे, कोई नया व्यापार आप शुरू करते हैं तो उसमें आपको सफलता जरूर हासिल होगा।
सूर्यदेव जी की कृपा से आपको आपके भाग्य का साथ मिलेगा, जिसके बाद आप जिस कार्य में भी हाथ लगाएंगे उसमें आपको सफलता मिलना निश्चित है। कोर्ट कचहरी में कोई मामला फंसा हुआ है तो उसमें आपको जीत हासिल होगा। सूर्यदेव जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में बहुत ही उन्नति करेंगे, तरक्की करेंगे। मकर राशि वालों के लिए इस सूर्य ग्रहण बहुत ही अच्छा रहने वाला है। बस आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि अगर आप प्रत्येक सोमवार को किसी भी गाय को ग्यारह रोटी खिलाना शुरू कर देते हैं तो इससे सूर्यदेव जी की और भगवान शिव जी की आपके ऊपर असीम कृपा होगी, जिसके बाद आपको आपके भाग्य का साथ मिलेगा। दोस्तों अगले भाग्यशाली राशि जो है वो है तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए बताया जा रहा है सूर्य ग्रहण का समय आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाला है, क्योंकि आपका देवगुरु बृहस्पति सातवें भाव में प्रवेश कर रहे हैं, जिससे आपको आपके जीवन में अनेकों प्रकार से सफलता देखने को मिल सकता है। तुला राशि वालों को व्यापार में वृद्धि मिलेगी। आपके जीवन में आपको लाखों करोड़ों का धन आने का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आपने कोई ऐसा कर्ज लिया हुआ था जिस कर्ज के बोझ में आप दबते चले जा रहे थे, उस कर्ज के बोझ से आपको अब मुक्ति मिल जाएगी। काफी लंबे समय से अगर आप किसी बीमारी से जूझ रहे हैं तो उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। अगर आप प्रत्येक सोमवार को किसी भी शिव मंदिर में जाकर के एक लोटा जल अर्पित करना शुरू कर देते हैं तो इससे आपको आपके भाग्य का साथ मिलना शुरू हो जाएगा और आपके ऊपर भगवान सूर्य देव जी की और भगवान शिव की असीम कृपा की प्राप्ति होगी, जिसके बाद आपके जीवन में किसी भी परेशानी का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। अगली जो भाग्यशाली राशि है दोस्तों वह है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए बताया जा रहा है कि आपके जीवन में धन आने का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कोर्ट कचहरी में कोई आपका मामला वर्षों से फंसा हुआ था तो उसमें आपको जीत हासिल होगा। कहीं आपने किसी को पैसे दे रखे थे, फंसा हुआ है, वो आपको फंसा हुआ पैसा वापस मिल जाएगा। आप जिस कार्य की भी शुरुआत करेंगे उसमें आपको सफलता मिलना निश्चित है, क्योंकि भगवान सूर्यदेव जी की वह असीम कृपा की आपको प्राप्ति होने वाली है, जिसके बाद आपको आपके भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा, जिसके बाद आपको सफल होने से अब कोई भी नहीं रोक सकता है। विदेश जाने का योग बनता हुआ भी दिखाई दे रहा है। अगर आप राजनीतिक में हैं तो राजनीतिक लाभ होगा, व्यापार करते हैं तो व्यापार में आपको अचानक धन लाभ की प्राप्ति हो सकती है। अगली जो भाग्यशाली राशि है दोस्तों वह है मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए बताया जा रहा है सूर्य ग्रहण के बाद आपका समय बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। आप जिस कार्य की भी शुरुआत करेंगे सूर्य ग्रहण के बाद उसमें आपको सफलता प्राप्त होगा। और अगर आपकी शादी हो चुकी है तो जीवन साथी के माध्यम से भी आपके जीवन में बड़ा धन आने का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको आपकी मनचाही नौकरी प्राप्त हो जाएगी। पहले से आप अगर नौकरी कर रहे हैं तो उसमें आपकी सैलरी बढ़ सकती है। आपके जीवन में संतान प्राप्ति का योग बनता हुआ भी दिखाई दे रहा है। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि मंगलवार के दिन आप हनुमान मंदिर जाए और वहां पर एक चमेली के तेल का आप दीपक जलाएं। अगले जो भाग्यशाली राशि है दोस्तों वो है सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए बताया जा रहा है कि आपको प्रॉपर्टी वाहन खरीदने का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर कोई पैसा फंसा हुआ था तो फंसा हुआ पैसा आपको वापस मिल जाएगा। धर्म कार्य में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपके जीवन में अचानक धन का लाभ होगा। आपके जीवन साथी के माध्यम से भी आपको सफलता प्राप्त होने वाला है। आपके जीवन साथी के माध्यम से आपके पास धन आने का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। सूर्यदेव की असीम कृपा की प्राप्ति होने वाली है।